अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ पिज़्ज़ा, वो भी बहुत कम चीज़ के इस्तेमाल से। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसका कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप हाफ़ कप जो है नीम गर्म पानी ले लें और इसमें डालें one and half tablespoon yeast और इसको पाँच मिनट के लिए राइज़ होने दें। और इसके बाद जो है आप ले लें खुला बर्तन, उसमें डालें टू एंड half cup Maida और इसमें डालें वन टेबल स्पून नमक। और ईस्ट वाले मिक्सचर में आपने डाल देनी है वन टेबल स्पून चीनी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको साइड पर रख दें। और इसके बाद जो है हमने मैदे में डाल लेना है थ्री टेबल स्पून ऑयल और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें डाल देंगे ईस्ट वाला मिक्सचर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आपने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और आपने इसको जिस तरह हम आटा गूंथते हैं वैसे आपने इसकी dough जो है ना बना लेनी है। आटे को इस तरह से गूंदने के बाद आपने जो है dough को अच्छी तरह से जो है इस तरह मसल लें। मसलने से ये है कि आपकी dough अच्छी तरह से राइज़ होगी। दो से तीन मिनट आपने इसको इस तरह से करना है और इसके बाद हम इसका बना लेंगे पेड़ा और इसके ऊपर लगा लेंगे ऑयल और इसको ऊपर से कवर करके आपने फोर्टी फाइव मिनट के लिए इसको राइज़ होने देना है। इसके बाद आप ले लें एक बोल, इसमें डाल दें बोनलेस chicken और इस पर अब शामिल कर दूँगी वन वन टेबल स्पून जो है कुटा हुआ लहसुन और हाफ़ टेबल स्पून नमक और one and half tablespoon dardar mirch। आप dardar mirch की जगह जो है पिसी हुई मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद शामिल कर देंगे one tablespoon chilli sauce, one tablespoon soya sauce और वन टेबल स्पून सिरका। और इसके बाद इसमें शामिल कर दूँगी टू से थ्री टेबल स्पून हमने इसमें दही शामिल कर लेना है और इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और अब हम इसमें शामिल कर लेंगे थ्री टेबल स्पून ऑयल और हाफ़ टेबल स्पून से, हाफ़ टेबल स्पून से थोड़ी सी कम आपने हल्दी इसमें शामिल करनी है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप ले लें एक फ्राई पैन, इसमें जो है मैरिनेट किया हुआ chicken शामिल कर दें और आपने इसको अच्छी तरह से इस तरह से हिलाना है और इसको आपने अच्छी तरह से पका लेना। आपने इसमें पानी बिल्कुल भी शामिल नहीं करना, जो इसका दही का पानी होगा इसी में जो है chicken अच्छी तरह से गल जाएगा।
तकरीबन पाँच मिनट लगेंगे इसको पकाने में। आपने इसको अच्छी तरह से जो है ना ड्राई करना है। अच्छा जी, chicken जो है अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम कर देंगे इसका फ्लेम ऑफ। इसके बाद एक फ्राई पैन ले लें, इसमें डालें वन टेबल स्पून बटर और तीन से चार जावे लहसुन के कटे हुए और वन टेबल स्पून oil के शामिल कर दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। और इसके बाद हम शामिल कर लेंगे टू टेबल स्पून मैदा और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद हम शामिल कर लेंगे इसमें दूध। तकरीबन आपने एक कप दूध शामिल करना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। और अब इसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून नमक और वन टेबल स्पून origano को डालकर आपने इसको अच्छी तरह से पकाना है। आपने तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। तकरीबन तीन से चार मिनट में जो है ये गाढ़ी हो जाएगी सॉस। ये देखें हमारी सॉस जो है अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। अब इसका हम कर देंगे फ्लेम ऑफ। और हमारी dough जो है अच्छे से राइज़ हो चुकी है। तकरीबन फोर्टी फाइव मिनट्स हाँ लगे हैं इसको राइज़ होने में, ठीक है। ये देखिए कितनी अच्छी राइज़ हुई है। अब इसको हम बोल से निकाल लेंगे और आपने इसके ऊपर डस्ट कर लेना है मैदा और इसका पेड़ा सा बना लें। और आपने इसको जो है ना अच्छी तरह से बेल लेना, जिस तरह हम रोटी बेलते हैं वैसे आपने बेल लेना, ना तो इसको ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही इसको आपने बारीक ज़्यादा बेलना है। इस तरह से हम बेल लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा आप इसके ऊपर मैदा लगाते जाएं और इसको बेलते जाएं। और आपने जिसमें भी जो है इसको बेक करना है उसके हिसाब से आपने जो है रोटी बेल ली है। अब आप जिसमें भी इसको बेक करेंगे उसको ऊपर रख लें और उससे आपने जो है दो से तीन इंच जो है आपने इसको बड़ा रखना है। अब हमने जो बड़ा रखा है साइज़ इसका साइडों से उसकी हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से।
इसके बाद आपने इस तरह से क्रॉस बना लेने हैं, ठीक है। जिस तरह हम क्रॉस बनाते हैं वैसे बिल्कुल आपने इस तरह बनाने हैं। और आप अपनी आसानी के लिए मैं आपको बता दूं कि आप इसके नीचे जो है बटर पेपर रख लें। बटर पेपर रखने से ये है कि जब आप इसको जो है बेकिंग ट्रे में शिफ्ट करेंगे तो आपको आसानी रहेगी। आप बेटर जो है बटर पेपर को पकड़ें और बेकिंग ट्रे में आसानी से आप इसको शिफ्ट कर सकेंगे। जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छी टिप है कि ये नीचे आप जो है इसके बटर पेपर रख लेना। इसके बाद इसको मैं शिफ्ट कर लूँगी बेकिंग ट्रे में। इसके नीचे मैंने ऑयल लगा लिया था, ठीक है। अगर आप बटर पेपर रखेंगे तो आपको ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने बटर पेपर नहीं रखा था इसलिए मैंने इसके नीचे ऑयल लगा लिया था। अब हम इसके ऊपर कर लेंगे टॉपिंग। सबसे पहले आपने जो है फोक की मदद से इस तरह से आपने कर लेना। इससे ये है कि dough में जो है जो है एयर सी होती है वो राइज़ हो जाएगी। और इसके ऊपर लगा ले केचप। अगर आपके पास जो है पिज़्ज़ा सॉस है तो वो लगा लें, अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं, आप इसके ऊपर केचप लगा सकते हैं। और इसके बाद इसके ऊपर मैं लगा लूँगी white sauce जो हमने बनाई थी। white sauce लगाने के बाद आपने इसके ऊपर रख लेना है chicken. इस तरह से chicken आपने रख लेना है और इसके बाद आपने इसके ऊपर रख लेना है कटे हुए टमाटर और कटी हुई शिमला मिर्च। और इसके ऊपर हम डाल लेंगे चीज़। इससे ये है white sauce का ये फ़ायदा होता है कि बहुत कम चीज़ जो है इस्तेमाल होगी। और इसके बाद आपने अंडे की जर्दी लेनी है और इसमें डालें 1 tbs दूध। और इसको हमने साइडों पे इस तरह से लगा लेना। इस तरह ये है कि जो है साइडों पे कलर बहुत अच्छा आएगा। थोड़ी सी white sauce हम इसके ऊपर भी लगा देंगे। और इसके बाद इसके ऊपर मैं छिड़क दूँगी origano। और अब हम इसको कर लेंगे बेक। आप एक पुराना सा पतीला ले लें, उसमें रख लें स्टैंड और पिज़्ज़ा को इसके ऊपर रख दें और इसको 45 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे आपने इसको बेक होने देना है। आपने हाई फ्लेम नहीं रखनी, ठीक है। इसको ऊपर से कवर कर दें और 45 मिनट के लिए बेक होने दें।
ये देखिए जी, हमारा पिज़्ज़ा जो है अच्छी तरह से बेक हो चुका है। देखिए कितना मज़े का लग रहा है। इसमें बहुत ही कम चीज़ का जो है इस्तेमाल हुआ है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट किया करें। और जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।